गुजराज चुनाव से एन पहले कॉंग्रेस को हार्दिक पटेल के संगठन पाटिदार अनामत अंदोलन समिती का साथ मिल गया है हार्दिक पटेल ने और प्रत्यक्ष तौर पर ये साफ कर दिया है कि वो बीजेपी के विरोध में हैं इसलिए वो कॉंग्रेस के साथ है आरक्षन पर भी कॉंग्रेस के साथ पॉर्मूला मानने की बात कही गई है मंगल कमिशन की जो सूची थी उस सूची के पेरामिंड्स के आदार पर गुजराज के बिन आरक्षी तुवर्क के लिए स्पेसिपिक सर्वे होगा अभी मैं बोड़ रहा हूँ कि पाटिदार समाज दुखी है गरीब है सरकार बोड़ रही है कि नहीं नहीं पाटिदार समाज बहुत समरुद है तो उस आदार पर एक सर्वे होगा तो दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा जिस तरह से कांग्रेस पार्टी ने आरक संड के लिए जिस तरह से सहयोग दिया है वो गुजरात के सभी समुदाई के लिए अच्छी बात है मुझे मालूम है लोग मुझे एजेंट बुलाते है एक अच्छा सब्द दिया है एजेंट मैं बार-बार कहिता हूँ मैं जन्ता का एजेंट हूँ और कांग्रेस पार्टी ने जो हमारे मुद्दो की बात कही है जिसमें हमें सहमत ही है पूरी तरह से सहमत ही है कोई दिकत में ये कांग्रेस पार्टी के समुद्दो के साथ हमें लेकिन बड़ा मुद्दा ये है कि क्या आप अब कांग्रेस पार्टी जोइन करोगे, क्या अब आप कांग्रेस पार्टी को समर्दन करोगे, तो मैं बार बार काऊ अभी भी बोर रहा हूँ, मैं दाई साल तक किसी भी पार्टी जॉइन नहीं करने वालू, मैं भारतिय जंता पार्टी के द्वारा कियेगे अत्याचारों के सामने लड़ूंगा चाते ठोक कर लड़ूंगा दम लगा कर लड़ूंगा क्योंकि उन्होंने हमारे समाज और गुजरा की असमिता पर बड़ा वार किया है स्वमान पर वार किया है इसलिए मेरा मतलब होता है कि उनके सामने लड़ना जिस तरह से बोल रहे कि कांग्रेस पार्टी से टिकेट का बटवारा नहीं हो रहा इसलिए दो दिन पहले इस तरह से तोड़ पोड़ हुई बवाल हुई मैं पहले भी कहता हूँ कि कांग्रेस पार्टी से ना कोई टिकेट की बात हुई है ना ही किसी भी प्रकार के स्वदेबाजी हुई है हमने सिब कांग्रेस पार्टी से कहा है कि अच्छा और इमामदार परती निधीतों मिलना चाहिए जो हमारी बात एसेमली के अंगर रख सके कांग्रेस पार्टी को हम समर्तन खुले तोर पर नहीं कर रहे हैं लेकिन हम भारते जंता पार्टी के सामने लड़ेंगे मतलब डारेक्ली इंडारेक्ली कांग्रेस को समर्तन होगा मैंने कांग्रेस पार्टी को सपस्ट बोला है और गुजरायत को भी यह सपस्ट कहते हैं कि जिस तरह से निर्दलाई उमिद्वार दो सो से तीन सो करोर रुपे स्पिस्यल इन लोगों ने खरीट खर्च करने वाले ह खड़ा करकर उनको पैसे दिये जाएंगे और वोट जिस तरह से पाटेजारों और बाजपासे जो नारज उनके वोट ट्रांसपर करने के लिए दूसरे उमिद्वारों को ताकि वो कांग्रेस में न चले जाए इसके लिए पारतिये जनतापाड़ी का एक बड़ा प्लान ह मैं कही न कहीं देखते आया हूँ पिछले पांच साथ दिनों से तो गुजरात की जनता को इस तरह से इन लोगों ने समझाए कि हम खरीद लेंगे एक एक उमिद्वार को एक वोट के एक हजार उपिये देने के आधार पर एक एक उमिद्वारों पचास पचास लाक रुप अब बस मैं सिव इतना ही कहूंगा कि दॉवए कि दुवर्ध की जंता समझ्दार है रहें जिस तरह से ये लोग समझ रहें कि दुवर्ध के नइहीं हम पके गुजरा आती है और मुझे बरोसा है कि इसवार गुजरात की जिनता कापर अच्छा करेगी और और यह जो यह ज हार्दिक पटेल भले ही अब कॉंग्रेस के साथ जाते दिख रहे हैं लेकिन बातों से तो यही लगता है कि गुजराच चुनाव में सीधी आने के बाद उनकी इस्थिती कुछ खास अच्छी नहीं है जिसमें अब कोई रास्ता ना देखते हुए हार्दिक ने ये फैसला लिया हो इस खबर पर अपनी राय देने के लिए कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल न भूलें न्यूज एक्सप्रेस की रिपोर्ट